नमस्कार मित्रों, अभी मैं मऊ जनपद में उपस्थित हूँ और जहाँ पे मैं उपस्थित हूँ ये देईथान गांव है। देईथान गांव की मैं बात करने जा रहा हूँ। यहाँ ग्यारह मई को एक शादी तय की गई थी। जहाँ पर मैं खड़ा हूँ ये लड़की का घर है जि, जिस लड़की से शादी तय थी। ग्यारह मई को डेट था लेकिन बारात नहीं आई। अब बारात नहीं आई इस चीज़ का इस शब्द का जब आ, आप आकलन करेंगे तो आपको समझ में जो आ, उम्र दराज लोग हैं उस चीज़ को समझ रहे होंगे कि जिनकी बच्ची की शादी हो, डेट रखा गया और उनके घर उस डेट पर बारात न आए तो ये कितनी पीड़ा की और कितनी कष्टदायी बात होगी। खा और इसके साथ साथ समाज में जो एक मान सम्मान होता है उसका भी एक बहुत बड़ा आघात पहुंचता है। मैं अब सीधे रुख कर लूं, लड़की के पिताजी हैं, इनसे मैं बात कर लूं, क्या मामला है पूरा?
मामला 26 तारीख शाम साढ़े पाँच बजे का था। मैं दोनों लड़का और लड़की को दोनों पकड़ा। मेरा बच्ची थी और वो फतेहपुर ताल नर्जे का लड़का था। मैं सत्ताईस तारीख को एफआईआर करने जा रहा था। कुछ तो अच्छे व्यक्ति थे, हमको बोले एफआईआर मत करो। तो अट्ठाईस तारीख को ग्राम फतेहपुर के और मेरे गांव के और वो ग्राम देईथान के एक चौहान बस्ती है, वहाँ के को सम्मानित व्यक्ति थे चौथी प्रधान, वही न्याय का फैसला किए थे कि 11 तारीख को आ, किसी धार्मिक स्थल पे ये दोनों का शादी होगा। हम बोले ठीक है, हमको मंजूर है। फिर बाद में वो लोग 11 तारीख को मैं सभी व्यवस्था किया था, मैं कार्ड छपवाया था, खाना भी बनवाया था, सभी कुछ किया था। मैं 11 तारीख को पाँच बजे तक, शाम पाँच बजे तक इंतज़ार किया, वो लोग नहीं आए। उसके बाद मैं दिनांक पंद्रह तारीख को मैं घोसी थाने पे मैं जाके एफ आई आर किया। एफ आई आर करने के बाद सत्रह तारीख को नदवासरा पुलिस चौकी पे वो लोग बुलाए हमको। मेरा लड़ बच्ची से बयान लिए, लड़के पक्ष का कोई नहीं था। फिर कल का बात है, अठारह तारीख हमको पुलिस वाले ने ही बुलाए कि आप आइए, आपसे कुछ बात करना है। मैं गया, वो लोग बोले आप सुलहनामा कर लीजिए। मैं यही बोला, मैं किस आधार से सुलहनामा, मैं सुलहनामा नहीं करूँगा। मैं जब भी होगा मेरा बच्ची और उस लड़के के साथ मेरा शादी होना चाहिए। मेरे को इंसाफ, हमको इंसाफ चाहिए, हम और कुछ नहीं चाहिए, हमको इंसाफ चाहिए।
अब चाह, चाहते क्या हैं? आप अपनी बच्ची के साथ शादी उसी बच्चे के साथ करना चाहते हैं।
हाँ, वही उसी में मेरा इंसाफ बचेगा ना। मेरा इज्जत चला गया है, वही मेरा इंसाफ है।
चलिए, इनकी जो घटना है, इनकी बच्ची और जो लड़का है उसके प्रेम प्रसंग काफ़ी दिनों से थे, लेकिन 26 तारीख को इनको उस घटना के बारे में पता चला। उनके प्रेम प्रसंग के बारे में इनको 26 तारीख को जानकारी हुई और ये 27 तारीख को उस घटना को लेकर एफआईआर करने जा रहे थे।
कुछ लोगों, कुछ गांव के लोगों ने ही उनको मना कर दिया और एक जगह पंचायत करके एक ग्यारह मई को शादी का डेट रख दिए, लेकिन ग्यारह मई को इनके दरवाजे पर बारात नहीं आई। अब कारण क्या है ये तो जांच का विषय है। मैं अब इस लड़की से बात कर लूं। कितने दिनों से बात करती थी तुम उस लड़के से?
तीन महीने से।
तीन महीने से। तो क्या क्या बात हुई थी? वो शादी करने के लिए तैयार था लड़का?
हाँ, हमको शादी का झांसा देकर हमारे साथ ज़बरदस्ती किया गया है।
शादी शादी का झांसा देकर आप बात करती थी, वो मिल, मिलने जाती थी।
हाँ, वही बुलाता था, बोलता था कि नहीं तो पापा से बता देंगे।
तो कभी आपने पूछा नहीं कि आप मुझसे शादी करेंगे कि नहीं करेंगे?
पूछा बहुत बार, बोला तुम्ही से करेंगे।
शादी करने के लिए बोला था, लेकिन मुझे यह नहीं समझ में आता है, आप पढ़ती लिखती हो लेकिन आपको अपने मम्मी पापा विश्वास नहीं रहता, आप लोग ये ये कदम क्यों उठाते हो?
हमको हर बार बोलता था तुम्हारे पापा जानेंगे तो फिर तुम तुम्ही को मारे पीटेंगे, इसीलिए हम नहीं बताते थे, पापा से डर गए थे।
बच्ची है, इसको ऐसा नहीं, ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए। परिवार के लोग शादी विवाह कराते हैं अपनी मर्जी से, सारा कुछ वो देखते हैं, इसका ये कदम गलत है। लेकिन जिससे ये बात करती थी उसका भी ये फ़र्ज़ होना चाहिए कि जब वो बात करता था तो जीवन साथी के रूप में इनको स्वीकार करे। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम राम सूरत है जी।
क्या प्रकरण है इस ग्यारह तारीख का?
ग्यारह तारीख का प्रकरण तो ऐसा था कि देखो जी, मैं तो इनवाइट था, इन्होंने बोला था ग्यारह मई को शादी है, तो हम लोग लुधियाना से चल के यहाँ आए हैं। वैसे मैं निवासी देईथान का हूँ, रहने वाला हूँ। और सुनने में बाद में आया कि ये मैटर कुछ और ही है। उन्होंने लड़की से लड़का ने संबंध बनाया, रेप किया। फिर उसके बाद पंचायत ने पंचायत में फैसला किया। पंचायत का मैंने वीडियो भी देखी है कि जितने फतेहपुर के जो मुखी लोग हैं, जो एक देईथान दो है, एक मलाहों का गांव है और एक चौहान का है देईथान। तीनों देईथान, तीनों गांवों के लोग, मुखी लोग फैसला किए थे कि भाई चलो इसी लड़के से शादी हो जाएगी। ग्यारह तारीख को शादी, ग्यारह मई को तय था, शादी नहीं हुई। पंचायत लोग फैसला कर चुके थे कि भाई शादी होनी चाहिए, पर जो लड़के ने गलत काम किया, पंचायत को झांसा दे दिया, पंचायत का ना बात मानते हुए किसी का ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करना बहुत दुर्भाग्य दुर्भाग्यपूर्ण है। और मैं तो सोच, मेरा मांग ये है गांव के तरफ से कि उस लड़के के ऊपर जो कार्रवाई बनती है प्रशासन के तरफ से, जो धाराएं लगती है वो धारा लगनी चाहिए। इस लड़की को, लड़की के बाप को सच्चाई मिलनी चाहिए।
अब ये बताइए कि एक बार इन्होंने शादी तय करके मुकर जाना, पहले तो उन्होंने संबंध बनाया लड़की के साथ, वो भी संबंध उजागर हो गया। पंचायत को पता चला कि भाई ये काम गलत हो गया, तो पंचायत ने तो नेक काम किया है, पंचायत भले का काम किया है। जो फतेहपुर की पंचायत है सच्चाई का काम किया है, और देईथान की पंचायत ये भी सच्चा न्याय का काम किया है। पंचायत में कोई कमी नहीं है। अगर जो कोई नहीं मानता है तो पंचायत गुनाहगार नहीं है।
आप लोग चाहते क्या हैं?
हम लोग चाहते यही हैं कि लड़की को सच्चाई मिले, लड़की को बाप को सच्चाई मिले। अब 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 कहने मतलब कि शादी का दिन था वो टल गया, अब कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। प्रशासन आदित्यनाथ योगी जी से, जो उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री जी हैं, आज हम खुद गए थे जिलाधिकारी के पास, हमने उनको बोल के आए हैं कि हमारा घोसी थाना सुनवाई नहीं किया है और इस पे कानूनी कार्रवाई की जाए। देखो आज ये ऐसे होता रहा तो आने वाली जनरेशन पीढ़ियाँ खराब होगी, आने वाले बच्चे खराब हो जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि सीख मिले, लड़की को सच्चाई न्याय मिले। मेरा मांग है कि सीधे पर्चा दर्ज किया जाए। जिलाधिकारी, पुलिस प्रशासन, पूरे उत्तर प्रदेश से और पूरे मीडिया से भी मेरी विनती है कि हमारे देश का चौथे खम्भे है मीडिया, और मीडिया ही हाईलाइट कर सकती है, मीडिया लड़की को सच्चाई दिला सकती है। देई थान बहुत आभारी होगा मीडिया का, ग्राम सभा गंगुआवारी आभारी होगा मीडिया साहबाना का कि ये लोग सच्चाई दिला सकते हैं।
चलिए, लड़की को न्याय मिलना चाहिए, लेकिन एक सवाल मेरा आपसे लास्ट में रहेगा कि जो आजकल के लड़के ये कदम उठा रहे हैं, ये क्या सही है?
मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। देखो सही तो नहीं है, ताली एक हाथे से नहीं बजती, हम ये भी मानते हैं, पर कहने मतलब कि गलतियां तो होती है। पंचायत ने फैसला किया, पर पंचायत भी एक परमात्मा का रूप होता है, पंचायत की भी बातें जज साहब ही मानते हैं। पंचायत की बात ना मानना, इसलिए देई थान के लोगों में रोष है कि पंचायत का अपमान किया गया, पंचायत का अवहेलना किया गया, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
चलिए, न्याय मिलना चाहिए, इस मामले की जांच होनी चाहिए, जो जिम्मेदार अधिकारी हैं उनको संज्ञान में लेना चाहिए। मैं अगले किसी वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।